नमस्कार दोस्तों, आज हम माह के पहले सप्ताह में जैसे बारहवें आपसे चर्चा करते हैं तन के बारे में। दूसरे सप्ताह में जो चर्चा होती है वो मन के बारे में होती है। तीसरे सप्ताह में सामाजिक विषयों पर चर्चा होती है और लास्ट में धन के बारे में चर्चा होती है। तो आज पहला सप्ताह है, इस कारण से आज तन के बारे में चर्चा करेंगे। तन निरोगी कैसे रहे? कहा भी गया है, पहला सुख निरोगी काया, दूजा सुख घर में माया, तीजा सुख पुत्र आज्ञाकारी और चौथा सुख कुलवंती नारी। तन यदि यानी आपका शरीर स्वस्थ है तो आप हर कार्य को अच्छे से अंजाम दे सकते हैं। पूरे दिन ऊर्जा के साथ आप अपना कार्य कर सकते हैं। तो ये आवश्यक है कि आप अपने तन का ध्यान रखें। यदि दोस्तों आपको थकान आती है या आलस्य आता है, अपने कार्य करने में रुचि नहीं है और जमाई आती हैं, तो आप ये निश्चित तौर पर समझें कि आप हिडन हंगर के शिकार हैं या आपका खाना सही नहीं है, यानी खाना सही थकान नहीं, ये कहा भी गया है। खाना सही होना चाहिए, संतुलित आहार होना चाहिए और सही समय पर होना चाहिए और साथ ही उसमें सभी चीज़ों का समावेश होना चाहिए। तब आप बिना थके हुए ऊर्जा से युक्त होकर आप अपना कार्य कर सकते हैं। दोस्तों, यदि आप समय पर खाना नहीं खाते तो शरीर में जो संचित पहले से जो ऊर्जा होती है, शरीर उसका उपयोग करने लगता है और आपकी जो संचित ऊर्जा रहती है उसका अवशोषण करता है, जिससे शरीर में थकान होने लगती है। इसलिए आप समय पर भोजन जरूर करें। सुबह नाश्ता बहुत आवश्यक है दोस्तों, क्योंकि रात में जो खाना खाया जाता है वो रात भर में हमारा शरीर पचा के उसको ख़त्म कर देता है और आंतें हमारी सुबह खाली होती हैं। तो इसलिए आठ तीस यानी लगभग साढ़े आठ बजे से लेकर दस बजे के बीच में आप नाश्ता कर लें, जिससे हमारा शरीर ऊर्जा युक्त हो जाए और हमारे काम करने में रुचि और उत्साह रहे। साथ ही दोस्तों, दोपहर का भोजन एक बजे से लेकर तीन बजे के बीच में हो जाना चाहिए और सायंकाल का जो भोजन है वो सात बजे से लेकर नौ बजे के बीच में कर ही लेना चाहिए। यदि आप खाना समय पर करते हैं और उसमें संतुलित आहार हो, दूध सम्मिलित हो, फल सम्मिलित हो, सब्जी, दाल, चावल सभी चीज़ संतुलित हो, तो आपको थकान नहीं। दोस्तों, हमारे आयुर्वेदिक ग्रंथों में कहा गया है कि भोजन के साथ पानी अधिक नहीं पीना चाहिए। एक गिलास पानी में ही आप अपना भोजन पूरा कर लें, यानी कि हाथ धोने तक में भी एक गिलास पानी में बीच में थोड़ा थोड़ा पानी आप लेते रहें और भोजन के एक घंटे बाद आपको पानी पीना चाहिए। ये स्वास्थ्य के लिए उत्तम माना जाता है। ताज़ा भोजन करना चाहिए, बासा भोजन नहीं करना चाहिए। ताज़ा भोजन रुचिकर होता है, सुपाच्य होता है, बलवर्धक होता है और पचने में भी आसान होता है। दोस्तों, कुछ चीज़ें स्वभाव से संयोग होने पर वो लाभदायक हो जाती हैं। जैसे यदि पूड़ी खाई है तो रायता ज़रूर खाना चाहिए, उससे वो पूड़ी पच जाती है। इसी प्रकार से नाश्ते में यदि आप भजिया खा रहे हैं तो उसके साथ हलवा भी ज़रूर खाएं ताकि उसका सम सामंजस्य बना रहे। यदि एक ही चीज़ खाते हैं तो वो कई बार आपको एलर्जेटिक हो जाती है। जैसे भजिया खाने से कुछ लोगों को पेट खराब हो जाता है और दस्त की शिकायत हो जाती है। तो उनके लिए आवश्यक है कि उसमें वो दही साथ में ले लें, तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद हो जाता है। दोस्तों, खाने के बाद मीठा भी ज़रूर लेना चाहिए, लेकिन उन लोगों के लिए निषिद्ध है मीठा जिनको पहले से अधिक मीठा खाने से शुगर हो चुकी है। जिनको शुगर नहीं है उनको थोड़ा सा मीठा, गुड़ है या मिठाई है या कुछ भी ऐसी खीर है, इस टाइप से खाने से हमारी आत्मा तृप्त हो जाती है। भोजन से जो तृप्ति है उसी से मिलती है, इसलिए मीठा ज़रूर खाना चाहिए। कुछ चीज़ें दोस्तों संयोग विरुद्ध होती हैं, जैसे दूध के साथ मही या दही नहीं खाना चाहिए, खट्टी चीज़ें नहीं खाना चाहिए। यदि आपने टमाटर की सब्ज़ी खाई है तो आपको दूध नहीं खाना चाहिए। इसी प्रकार से और ठंडी या फ्रिज में रखी हुई वस्तुएं भी खाने में अहितकर ही होती हैं स्वास्थ्य के लिए। दूध के साथ मूली खाने से चर्म रोग होते हैं दोस्तों। कभी भी भूलकर यदि आपने मूली खाई है खाने में तो दूध का सेवन ना करें, या दूध खाया है तो मूली का सेवन ना करें। मूल मूली जो है वो सायंकाल भी नहीं खाना चाहिए, यह बादी बढ़ाती है, आयुर्वेद के हिसाब से इसको मना किया गया है। दही भी आपको रात में नहीं खाना चाहिए, ये भी आपको बहुत ही नुकसानदायक हो जाता है, गैस बनाता है, अपच हो जाती है। दही दोपहर में खाएं तो बहुत ही लाभदायक होता है। दोस्तों, दूध के साथ नमक भी नहीं खाना चाहिए, मछली के साथ दूध नहीं खाना चाहिए और कभी भी खीर और खिचड़ी साथ में नहीं खाई जाती दोस्तों। ये संयोग विरुद्ध आहार हो जाता है और ये आपके फूड पॉइजनिंग का कारण भी बन सकता है। जैसे घी और शहद कभी भी बराबर मात्रा में मिलाकर नहीं खाना चाहिए। यदि किसी औषधि में लिखा भी गया है तो एक को पचहत्तर परसेंट, एक को पच्चीस परसेंट के हिसाब से मिला के आप उसका सेवन कर सकते हैं। एक चीज़ और दोस्तों, यदि भोजन गर्म बना हो तभी कर लें, और यदि आप नहीं कर पाए हैं तो भोजन को दोबारा गर्म नहीं करना चाहिए। दोबारा गर्म करने से उसके गुणों में ह्रास हो जाता है और जो आपको काफ़ी नुकसानदेह हो सकता है। भोजन करते वक्त दोस्तों ये आवश्यक है कि आप बहुत ध्यान से केवल भोजन ही करें, उस समय मोबाइल ना करें, बात ना करें और दुख या क्रोध वाली कोई भी सोच अपने मन में ना लाएं, बड़े प्रसन्न चित्त होकर भोजन को करना चाहिए। अच्छे से चबाकर करना चाहिए, पूरी शांति और धैर्यपूर्वक करना चाहिए। भोजन करते वक्त मोबाइल स्विच ऑफ कर दें तो बेहतर है, नहीं तो दूर रख दें कम से कम। मोबाइल भूल कर भी अपने पास ना रखें। सुश्रुत संहिता में कहा गया है दोस्तों, भाव प्रकाश में भी कहा गया है, आयुर्वेदिक ये ग्रंथ हैं, महाग्रंथ हैं, इनमें लिखा है कि भोजन करने के बाद सौ कदम चलें आप और बाईं करवट बाद में लेट जाएं, इससे आपका खाना सही तरीके से पच जाएगा। कुछ अच्छे विचारकों का कहना है कि पहले बाईं करवट 25 सांस ले लेनी चाहिए और 25 सांस चित्त होकर लेट जाएं और 25 सांस दाहिनी तरफ लेटने के बाद आप उठ जाएं। खाना के बाद दोपहर में कभी भी गहरी नींद नहीं लेनी चाहिए, बस 100 सांस लेने के बाद आप उठ जाएं और अपने कार्य पे लग जाएं। दोस्तों, तो भोजन के तत्काल बाद दौड़ाना नहीं चाहिए, दौड़ना नहीं चाहिए, कोई मेहनत का कार्य नहीं करना चाहिए। स्त्री प्रसंग भी वर्जित है। इस प्रकार से कोई भी मेहनत वाली कार्य ना करें। लगभग एक घंटे के पश्चात ही आप अपने दैनिक जो कार्य हैं वो करना प्रारंभ करें। दोस्तों, कांसे के बर्तन में घी कभी नहीं रखना चाहिए। यदि कांसे के बर्तन में घी रखा जाता है तो वो जहर बन जाता है, उसका सेवन नहीं करना चाहिए। दोस्तों, यदि मेरा प्रयास आपको पसंद आ रहा हो तो कृपया करके वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्त, रिश्तेदार, मित्रों को भेजें। Hellojindgi के माध्यम से दोस्तों अन्य विषयों पर शरीर को स्वस्थ रखने के लिए आगे भी चर्चा आपसे होती रहेगी। आज के लिए बस इतना ही, आपसे लेता हूँ विदा। नमस्कार।